देखो जब यहाँ पर A में चाहे कोई भी value दे दो, यहाँ पर तो 1 दिया गया है ना, तो जब इसको run करवाएंगे हम, तो यहाँ पर क्या होगा, देखो यहाँ पर range function का यूज़ गया, अब यह 15 से 20 के बीच में print होगा, ठीक है, अब देखो इसको मैं यहाँ से एक बार save कर के देता है, यह पहले ही बता चुका हूँ, तो इसलिए यह उन्हें इस टो print होगा है, अब इससे कोई मतलब नहीं है, यहाँ पर आपने, कोई ने कोई value इसमें होनी चाहिए, अब अगर आप 0 दे देते हैं, तो क्या होगा, आजए वो भी देख लेते हैं, यह run पर जाएं सोरी, variable में कोई value assign होनी चाहिए, तब ही यह print हो कराएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं, अब यहाँ पर आप 100 दे देंगे, देखिए तब क्या होता है, आए देखते हैं, इसको save किया, run पर गए, ओके, और अभी भी आपको वही चीज़े print होती होगी, यहाँ पर इ range हटा देते हो यहाँ से, तब 20 देख यह print होजाएगा, देखो यह range हटा दे हाँ हमने, अब देखो क्या होता है, देखो How to print होता है कि नहीं होता है, यह देखो यह हो गया, यह हो गया, तो अब देखो यहाँ पर 15-20 print हो रहा है, जो dowels दिया गया, वही चीज़ प्रिंट ह हो रही है अब continueív में print नहीं हो रहा है यह भी एक नुकसान नहीं लेकिन रहेगा तो continue Rossum Tip करेगा यह यह print करेगा इसको कहो देखो यह सेफ कर दिया और यहां से रण कर डिया तो run कर वाएंगे तो continue e में हैं ना अब यह 15 से 20 है इसको हम कुछ और भी कर सकते हैं जैसे मालों यहां पर कर देते हैं 18 18 कर देते हैं तो 18 अब काउंट करो कितना हो दा 18 19 20 तो range लगा हुआ तो एक माइनस हो जागा तो खाली 18 और 19 प्रिंट होगा देखो ना इसको save करते हैं यहां से और यह देखो यह हो गया यह हो है ना तो यह 18 उन्हों ने इसकाली दोईचीज प्रिंट हो रही है ना clear है